जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GyanoFi में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कश्मीर में जो एक्सोडस हुआ था, जो जेनोसाइड हुआ था, उससे रिलेटेड जितने भी लेटेस्ट अपडेट है उन सबको हम बात करेंगे डिटेल से। जी दोस्तों, 32 साल पहले जो अत्याचार हुआ था, जो नरसंहार हुआ था, जिसे सरकारें छुपाई जा रही थी, लेकिन आज विवेक अग्निहोत्री की फिल्म कश्मीर फाइल ने इन सभी को उजागर किया है, लोगों के सामने लाके रख दिया है कि लगभग 3 से 4 लाख Kahmiri Pandits को कश्मीर छोड़ के जाना पड़ा था और लगभग 700 से 800 को बहुत ही बर्बरतापूर्वक मार दिया गया था, बच्चों को काट दिया गया था, लेडीज औरतों का रेप कर दिया गया था और आदमियों को भी बहुत ही बर्बरता से काट काट के मार दिया गया था। तो दोस्तों इससे रिलेटेड आज हम जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है उसे बात करते हैं। तो ये देखो आप जो इन्होंने प्रोटेस्ट किया है, किलर शुड बी हैंग्ड, जिस कश्मीर को खून से सींचा वो कश्मीर हमारा है, victim of genocide demand justice, ये सब क्या है, Kahmiri Pandits हैं जिन्होंने उस समय कश्मीर छोड़ दिया और आज दर दर वो भटक रहे हैं जस्टिस के लिए कि हमारे साथ जो अन्याय हुआ था उसका न्याय होना चाहिए। अब लेटेस्ट अपडेट क्या है कि ये जो जेनोसाइड हुआ था, ये जो कश्मीरियों के साथ हुआ था, उसे रिकॉग्नाइज कर लिया है यूएस के स्टेट रोड आइलैंड ने। ठीक है, अब यूएस जैसा देश अगर इस बात को रिकॉग्नाइज कर लेता है कि हाँ उस समय जो कश्मीर में हुआ था वो बहुत ही बड़ा जेनोसाइड था, तो बहुत जल्द ही बहुत सारे कंट्रीज इस चीज़ को रिकॉग्नाइज करेंगे और गवर्नमेंट को भी एक हैंड मिलेगा, एक आर्म मिलेगा कि जो भी इसमें इन्वॉल्व थे, इस जेनोसाइड में इन्वॉल्व थे, उन सबको पकड़ के उन्हें कानून के दायरे में रखते हुए उन्हें पनिश किया जाए और ह्यूमन राइट भी अब थोड़ा पीछे हट जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो इस सब चीज़ को ट्वीट किया है विवेक अग्निहोत्री जी ने। उन्होंने कहा है first time in 32 years any state in the world the democratic and liberal state of USA Rhode Island has officially recognised Kashmir genocide. और ये बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है इंडिया के लिए, क्योंकि अब हम टेररिस्ट पे जो इस्लामिक टेररिज्म का केसेस थे उस पे हम अब नॉकडाउन कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा लेटर है जिसको आप पढ़ सकते हो। यहाँ देखो, the premieres of the Kashmir file detailing the terrorism and extremism by memorializing the event of 1990s in which 5 lakh Kashmiri Hindus were ethnically cleansed. लगभग 5 साल हिंदू को उनके धर्म के आधार पर पूरा का पूरा वहां से भगा दिया गया था बाय इस्लामिक गैंग्स। साफ साफ लिखा हुआ है इस्लामिक गैंग्स, जो इस्लामिक गैंग था वहां पे उन्होंने इनका नरसंहार किया था और उन्हें कश्मीर छोड़ने पर विवश कर दिया था।
तो आगे हम बात करते हैं तो ये जो मूवी का है, बहुत सारे स्टेट इसको प्रमोट कर रहे हैं। जैसे अभी रिसेंटली उत्तर प्रदेश ने ये कहा है कि इस मूवी को वो टैक्स फ्री कर देंगे। इससे पहले पाँच और स्टेट ने इसे टैक्स फ्री कर दिया है, जिसमें है गुजरात, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, गोवा और हरियाणा। इनका कहना है कि ये मूवी पूरी तरह से ऑथेंटिक है, फैक्ट पे आधारित है। और विवेक अग्निहोत्री जी ने भी कहा है कि मैं और मेरी वाइफ ने लगभग 600, जी हाँ दोस्तों 600 कश्मीरी पंडितों का इंटरव्यू लिया है और उनके द्वारा बताए गए datas, fact A to Z हमने एसिमिलेट करके इस मूवी को तैयार किया है। अगर आपको लगता है कि इसमें कहीं भी गलती है तो मैं तैयार हूं, आप दुनिया के मतलब इंडिया के कहीं भी किसी भी कोर्ट में मुझे घसीट सकते हो और मैं इसका सही जवाब देने के लिए हमेशा तैयार हूं, क्योंकि मैंने कोई भी गलत फैक्ट इसमें प्रेजेंट नहीं किया है। तो इसके बाद एक आ जाता है कपिल शर्मा का कंट्रोवर्सी। कपिल शर्मा जो ऐरा गैरा नत्थू खैरा कोई भी मूवी को प्रमोट कर देता था, उसने इस मूवी को प्रमोट नहीं किया है और अपने आप को बार बार कुछ कुछ बोल के वो डिफेंड कर रहा, लेकिन कभी भी पूरा सच नहीं बोल पा रहा है। और इससे रिलेटेड फैंस भी बहुत ज़्यादा नाराज है कपिल शर्मा पे कि ये इस मूवी को प्रमोट नहीं कर रहे हैं और इस पर चुप्पी साधे हुए हैं। और ऐसा नहीं है कि बस कपिल शर्मा, बॉलीवुड ने पूरा का पूरा एक लॉबी बना दिया है। लगभग टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट बॉलीवुड जो है बस विवेक अग्निहोत्री के साथ है, बाकी नाइन्टी परसेंट एट्टी परसेंट ने अपना एक अलग लिबरल सेकुलर सो कॉल्ड हाइपोक्रेट्स वाली लॉबी बना के रखी है और वे इस मूवी को इंटरनली बॉयकॉट कर रहे हैं। जो वही गैंग है ये, जो एक अगर चिड़िया एक पक्षी भी मर जाता था विदेश में तो उनके लिए इनके आंखों से मगरमच्छ वाले आंसू निकलते थे। लेकिन 700 से 800 कश्मीरी पंडित्स की हत्या कर दी गई, नरसंहार कर दिया गया और उन इशू पे ये अपने मुंह नहीं खोल रहे। उसके बाद जब इन लोगों ने सपोर्ट नहीं किया तो विवेक अग्निहोत्री जी पीएम के पास गए। पीएम ने उन्हें खुलकर सपोर्ट किया और पीएम ने साथ ही साथ अपने एमपीज को कहा, बीजेपी एमपीज जो है उन सबको कहा है कि आप इस मूवी के साथ खड़ा रहो, क्योंकि ये मूवी ने बहुत ही बड़े इंपॉर्टेंट इशू को लोगों के सामने रखने की कोशिश की है और समाज में छुपे हुए जो अंधकार थी उसमें एक प्रकाश डालने का काम किया है। उसके बाद अगर हम आगे बात करते हैं तो ये आप देख लो पहले का हिस्ट्री में क्या होता था। ये वही यासीन मलिक है जिसके ऊपर बहुत सारे आईएएस ऑफिसर का मर्डर का इंजाम है और इसने खुलेआम स्वीकार किया था कि कश्मीर का जब जेनोसाइड हो रहा था ये बहुत ही मेजर एक्टिव रोल प्ले किया था, कईयों हिंदुओं को इसने मारा था और इसे 2019 में जब बीजेपी गवर्नमेंट एक्टिव हुई तो इसे तिहाड़ जेल में ठूस दिया गया और अब इसका हिसाब किताब किया जाएगा।
उसके बाद क्या हुआ, जब बॉलीवुड के लिबरल गैंगों ने अपनी एक लॉबी बना दी तो विवेक अग्निहोत्री से पूछा गया कि आप जो बॉलीवुड के लोग आपके खिलाफ है तो उसके बारे में आप क्या बोलना चाहेंगे? तो विवेक अग्निहोत्री ने एक साफ शब्दों में कहा, इट्स नॉट इंपॉर्टेंट, मेरा काम मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, कौन मेरे साथ खड़ा है नहीं है मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि देश, इस देश की जो भी जनता है वो मेरे साथ खड़ी है, वही है जो मेरे फिल्म का प्रमोशन कर रही है। इस देश के पीएम मेरे फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं, जनता फिल्म को प्रमोट कर रही है, तो वो बॉलीवुड गैंग मेरा फिल्म को प्रमोट करे या ना करे, आई डिडंट केयर। ये कुछ कुछ ट्वीट्स है। विद्युत जामवाल ने प्रमोट किया इस मूवी को, यमी गौतम जी ने प्रमोट किया, अक्षय कुमार ने प्रमोट किया है, कंगना रनावत ने प्रमोट किया है, मनोज वाजपेयी ने प्रमोट किया है इस मूवी को, और परिणीति चोपड़ा ने भी प्रमोट किया है इस मूवी को और तारीफ भी की है। इससे पहले अगर विवेक अग्निहोत्री जी की बात करें तो इससे पहले भी उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे मूवीज लाए थे, जिसमें है तस्केंत फाइल्स में, जिसमें उन्होंने उजागर किया था लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में जितने भी फैक्ट्स को तोड़ा गया, ममोड़ा गया, उनकी मर्डर को एक मिस्ट्री जो बना दिया गया, उसे इन्होंने जितना हद तक चाहा था उसे प्रेजेंट किया। उसके बाद अभी फिल्म की प्रमोशन की बात करें तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस हो रहा है इनका। लगभग चार दिन में इसका टोटल जो कमाई है वो हो चुका है 47.85 करोड़, और इसके साथ ही इसने सूर्यवंशम, गंगूबाई काठियावाड़ी को भी पीछे कर दिया है। तो ये थी आज की पूरी डिटेल। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे आखिर ये जेनोसाइड हुआ कहाँ था, कब हुआ था, कैसे हुआ था, कौन-कौन लोग इसमें इन्वॉल्व थे, कौन पॉलिटिकल पार्टीज इन्वॉल्व थी, कौन फॉरेन प्लेयर इन्वॉल्व था, इन सब पे हम डिटेल में बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।